दोस्तों, New zealand को मिली एक और बड़ी जीत। New zealand के टीम ने विश्व कप में एक और बड़ी जीत हासिल की। उन्होंने Bangladesh को हराकर लगातार तीसरी जीत हासिल की। कीवी टीम ने इससे पहले इंग्लैंड और नीदरलैंड्स को हराया था। उसके तीन मैच में अब छः अंक हो गए। New zealand अंक तालिका में पहले स्थान पर है। दूसरी दूसरी ओर Bangladesh की ये दूसरी हार है। अफगानिस्तान के खिलाफ मिली जीत के बाद उसे इंग्लैंड और New zealand के खिलाफ हार का सामना करना पड़ा। चेन्नई के एम ए चिदम्बरम स्टेडियम में New zeeland के कप्तान केन विलियमसन ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी का फैसला किया। Bangladesh ने 50 ओवर में 9 विकेट पर 245 रन बनाए थे। जवाब में New zeeland की टीम 42 ओवर 5 बॉल में ही दो विकेट पर 248 रन बनाकर मैच को जीत लिया। New zeeland के लिए डेरिल मिचेल ने सबसे ज़्यादा नाबाद नवासी रन बनाए। कप्तान केन विलियमसन ने 78 रन की पारी खेली, वे रिटायर्ड हर्ट हुए। डेरिन कॉनवे ने 45 रन का योगदान दिया। रचिन रविंद्र 9 रन बनाकर आउट हुए। ग्लेन फिलिप्स ने नाबाद 16 रन बनाए। मुस्तफिजुर रहमान और शाकिब अल हसन को एक एक सफलताएं मिली। केन विलियमसन हाथ में चोट के बाद रिटायर्ड हर्ट हो गए। उन्होंने 107 गेंद पर 78 रन बनाए। इस दौरान विलियमसन ने आठ चौके और एक छक्का लगाया। New zealand ने 40 ओवर में दो विकेट पर 221 रन बना लिया था। डेरिल मिचेल तिहत्तर और ग्लेन फिलिप्स छः रन पर नाबाद रहे। दोस्तों, कैसा लगा हमारा इन्फॉर्मेशन कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और कल के महामुकाबले के लिए हमारे चैनल को ज़रूर फॉलो कीजिए, क्योंकि अब नए नए अपडेट आपको मिलते रहेंगे। जल्द ही मिलते हैं नए अपडेट के साथ।